क्प्पीटर क्या है किसे कहते हैं क्प्पीटर में क्या क्या हो सकेंगे क्प्पीटर के क्या पार्ट्स हैं क्प्पीटर गैसा काम करता है इस सारा चीज हम इस वीडियो में सीखें तो चलो देखते हैं क्प्पीटर क्या है इसका मतलब क्या होगा एक इलक्टोनिक डिवाइस है या फिर मुशीन है जो चाह परेगा हमारा जो भी काम होगा उससे प्रोसेस करके हमें देगा ठीक है इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या ह चाहिए अपसे इस और तेटा को लेगा इनपुट की तरह और उसे काम करेगा जिसको जब प्रोशेस बोलते हैं काम करने के बाद उसे इसे क्वेश्ष करेगा और मैं जब दैकार होगा हमें आउपुट की तरह जिसे हम रिजल्ट कहते हैं ठीक है? It is also called as calculating machine इसे हम calculating machine भी कहते हैं क्योंकि computer हमें साथ कुछ ना कुछ पूसेसिं करता है, कुछ ना कुछ चालकुलेट करता है, कुछ ना कुछ ना कुछ चालकुलेट करता है, so this is also called as Calculating Machine, right? Okay, we'll check the next slide Computers Basically Computers means these four parts Monitor, Keyboard, Mouse and CPU These four parts और four things collectively called as computer यह क्या पोल रहा है? Monitor, Keyboard, Mouse, CPU को लेके ही हम computer बोल पहे हैं Computer का मतलब Monitor नहीं है, जो TV की तरह दिखता है, वो नहीं है Computer का मतलब कीबोर जिससे हम टाइप करते हैं, वो भी नहीं है Computer का मतलब माउस, जिसको हम हाथ के मदद से यूज करते हैं, और एक pointer आता है Computer का मतलब CPU भी नहीं है, जिससे हम जो हमारा work को process करता है, किसी एक single चीज को हम computer नहीं बोल सकते हैं, तो यह चारों का combination को हम क्या बोलेंगे, computer बोलेंगे, तो चारों एक दूसरे का का म करते हैं और Collectively, जो काम बहार आता है, वो computer के बजह से हमें मिल पाता है तो हम क्या समझेंगे, यह चारों का combination, minimum combination of these fours Four is called as computer, right? And here at the bottom we have father of computer, Charles Babbage, the computer card Father, Jesse Campbell, inventor of computer, is called Charles Babbage, correct? Next slide, monitor, it is called as output unit on device which shows result on output, monitor क्या करेगा, हमें result दिखाएगा, देगा, ठीक है, जो की TV की screen तरह होता है, screen की तरह होता है, या फिर TV की तरह होता है, या फिर LED TV की तरह होता है, उससे हम monitor क्याते हैं, ठीक है, जो की एक output unit है, output unit का मतलब, जो हमें output देता है, या फिर output को source करता है, ठीक है, keyboard, keyboard is an input device which gives input, ठीक है, keyboard के जर्ये, हम typing करेंगे, और typing जो करेंगे, वो हम computer system को दे पाएंगे, जो हम देते हैं, उससे हम input करेंगे, ठीक है, mouse, mouse is a pointing device which points various things in monitor, ठीक है, ये क्या बोल रहा है, mouse एक pointing device है, जो की जिसके जरीए हम monitor screen पे जो गी, देखते होंगे, उससे हम point कर पाएंगे, ठीक है, CPU, CPU is the brain of the computer, which process data or input for results, its full form is central processing unit, CPU जो है, computer का दमाग है, brain है, वो सारा calculation, सारा processing, सारा thinking, या फिर जो भी work out होगा, computer में, वो करेंगे, ठीक है, इसको हम बोल दें, central processing unit, ठीक है, computer parts, there are four basic parts of computer system, these, input, output, processing, memory, right, input, these are the device responsible for sending data to the computer system, like keyboard, mouse, mic, touch screen, etc, input क्या होगा है, जैसे कि हमने बताया आपको, input हम जिसके जरीए देंगे, ठीक है, उसे हम input unit, या फिर device कहेंगे, ठीक है, जैसे keyboard, keyboard, keyboard की जरीए भी हम कुछ देते हैं, type करदेते हैं, वो चले जाता है, computer ठीक है, mouse का जरीए जो हम जिसे, click कर देते हैं, वो message चले जाता है, computer में, ठीक है, माइक के जरी हम जो कुछ कहते हैं वो कम्पीटर में चल जागा तो ये सारे चीज क्या होंगे इंपूट डिवाइस होंगे ठीक नेक्स पांट हम देख लेते हैं यहां पर जरी हैं आड़गम रिषा कि कम्ले रीडर पांगे ज़िसाडा पांगे ये पर मोनेटर के जरी हम Ausput कि प्रिंटर के जरिए आपड़ के आता है जिसे हम सुन पाते हैं कुछ भी computer में बजाते हैं जिसे song या फिर मौवीज देखते हैं तो speaker के जरिये हमारे पास आता है जिसे हम सुन पाते हैं ठीक है हमें मिल रहा है तो speaker भी एक हो जाएगा प्रिंटर के जरे हैं कुछ भी तरकर मुद्ध पाते हैं कुछ भी रेजाल्ट करके हम इसे ले पाते हैं यह पोर्वनसम उपकर दाइए जहाँ पॉस्टिर के नहीं केश्थ सहेऊच ऑफ़ायन Kitty Tech Mason with the data whatever you have given to the computer system right there's a camera 2 plus 3 so maybe a computer 2 plus 3 to calculation so that is what the working out or that is what called as processing after processing it is going to give you the result 2 plus 3 is 5 right so this is what the processing is right this task is done by the CPU this is also very important part of your computer system right it is an area of computer that holds data that is waiting to be processed stored or output what is it? what will happen in memory? what will be the processing data in processing it will be stored when it is stored, when it is under the processing for let us know when it is under the processing data at the same time यह रिट कर सकते हैं देख सकते हैं तो यह में वरी होगा ठीक है नेक्स्ट हम देख लेते हैं इंट्रॉड़क्शन तो कंप्पूडर्स है सेम चीज है यह क्या बोल रहा है जैसे हम बहुत सारे डिपनेशन अल्री हम पता चुके हैं आप लोग को यह एक डिपनेशन है कि अप्पूटर इस विए इस विंग तो ओर्क मैथमेटिकल अनलाजिकल वर्क अग्ड़क्शन था इस वर्किंग इस मुच्छ मोर फास्टर था है है अजया बहुत सा सर्थ पाहर था था काता चुके यह पर इस विए के अनली एफ न सांसे बहुत सा कारता है झाद है तो इस विए system okay in simple we can say computer programs is setup instruction to do a particular task right hardware hardware is physical part of the computer system like keyboard monitor mouse these are coming under hardware software programs that runs on computer simple programs that run on computers will you program so they have the basic terminologies in computer right let's see look at this picture we have monitor we have keyboard we have CPU then disk tap printer right keyboard coming under input device CPU is the processing processing right primary storage this this thing and this thing memory monitor right this is printer these are these are output device okay so this is the whole scenario we can see these are the parts of the computer system without keyboard monitor CPU the computer is not complete and of course with the help of the mouse so this is all about your computer introduction thank you for this video thank you